Hello everyone, Shivshakti channel में आप सबका स्वागत है। ये डिवाइन मैस्कुलाइन की कलेक्टिव एनर्जी है। ये जस्ट अभी अभी मुझे चैनलिंग हुई है और मैं कुछ और करने जा रही थी, बट अचानक एक सॉन्ग जो पॉपअप हुआ और बिल्कुल सोल से कनेक्ट हुआ जाकर, जो बता रहा था कि आपके हायर सेल्फ की तरफ से ये सॉन्ग है और जो चैनलिंग हो रही है वो कहीं ना कहीं सोल, आपके काउंटर पार्ट की सोल बोल रही है ये सारी बातें, ठीक है। और मैंने वो काम छोड़ के उस सॉन्ग को पूरा सुना और उसको सुनते ही पूरी बॉडी मेरी जो थी वाइब्रेट करने लगी। और हो सकता है आप में से भी बहुत सी डिवाइन पे मैं इस सॉन्ग को सुन के वाइब्रेशन या सेंसेशन फील करें या एक अलग ही कनेक्शन कनेक्शन आप अचानक से डिवाइन मैस्कुलाइन के साथ फील करें, क्योंकि आपका जो कनेक्शन है वो सोल कनेक्शन है, ठीक है। और जो सॉन्ग है उसमें भी कहीं ना कहीं सोल वर्ड है, ठीक है। और जहाँ आपकी ही सोल आपको बता रही है कि जो थ्री डी वर्ल्ड में है आपके पार्ट पार्टनर, ठीक है, वो एज अ बॉडी अलग हैं आपसे, ठीक है, बट सोल आपकी एक ही है। और सोल का जो मैसेज है, आपके काउंटर पार्ट का जो मैसेज है, वो आप इस सॉन्ग के थ्रू सुनिएगा, बिल्कुल आपसे कनेक्ट करेगा, आपको एकदम से अंदर से फील होगा यस ये आपके पर्सन की सोल है जो आपसे ये वर्ड बोल रही है, ठीक है। बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन अभी सोल मर्जिंग को फील कर रही हैं या बहुत ही ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में हैं, क्योंकि ये नाइन नाइन पोर्टल हो या कोई और पोर्टल हो, ठीक है, हर किसी के लिए अलग अलग होता है, किसी के लिए पॉजिटिविटी लेकर आता है, किसी के लिए निगेटिविटी लेकर आता है, राइट। बट जिसके लिए भी निगेटिविटी लेकर आता है उसके लाइफ में भी बाद में पॉजिटिविटी आती है, और जिसकी लाइफ में पॉजिटिविटी पहले आ रही तो उसने भी कहीं ना कहीं पहले निगेटिविटी को फेस किया होगा, ठीक है। तो ये आपकी जर्नी के स्टेज पर डिपेंड करता है, आप अपनी जर्नी के किस स्टेज पर हो, ठीक है। तो हर किसी से चैनलिंग रेजोनेट नहीं होती है, हर किसी की जर्नी सेम जर्नी नहीं होती है। कोई आ, अपना फर्स्ट स्टेज पर होता है, कोई सेकंड स्टेज पर होता है, किसी किसी की अभी जर्नी स्टार्ट हुई होगी, किसी किसी की मिडिल जर्नी चल रही होगी, किसी की कंप्लीट भी हो चुकी होगी, ठीक है। तो ये जो है कलेक्टिव डिवाइन मैस्कुलाइन का मैसेज है डिवाइन फेमिनाइन के लिए कि उनकी रूह कहीं ना कहीं आपको पहचान रही है, पहचान चुकी है, या आपसे जुड़ी हुई बातें उनको समझ में आ रही हैं जो उन्हें पहले नहीं समझ में आती थी, या आपसे कनेक्ट नहीं कर पाते थे, या आपकी बातों को इग्नोर कर देते थे, ठीक है। बट यहाँ पर अब वो आपकी बातों को बहुत ही ज़्यादा सोचते हैं, याद करते हैं कि आपकी बातों में कोई ना कोई सच्चाई है जो उनको कनेक्ट करती है, या उनको लगता है कि आप कुछ ऐसा जानती हैं जो मैं नहीं जानता हूँ, ठीक है।
तो उनको उनकी हायर सेल्फ कहीं ना कहीं गाइड कर रहा है, यूनिवर्स उन्हें गाइड कर रहा है और आपकी मर्जिंग हुई है आपके पार्टनर से, ये जो चल रही है, तो मर्जिंग होना मतलब कहीं ना कहीं आपका एक हो जाना, आपके इनर डीएमडीएफ का बैलेंस हो जाना, आपके इनर डीएमडीएफ का मर्जिंग हो जाना एक तरीके से, ठीक है। जब आपकी मर्जिंग हो जाती है तो उधर बहुत ही पावरफुल चेंज आने लगते हैं आपकी पर्सन की तरफ से, ठीक है। उनके अंदर unconditional love, positivity, self love, ये सब चीज़ें डेवलप होना स्टार्ट हो जाती हैं। अपने कनेक्शन को बहुत अच्छे से समझने लगते हैं, ठीक है। वो भी आपकी तरह ही चेंज होने लगते हैं, इनर वर्क करना, ठीक है, यूनिवर्स पर ट्रस्ट करना, डिवाइन पर ट्रस्ट करना, या पूजा पाठ करना, पूजा पाठ स्टार्ट कर देना, मंदिर जाना स्टार्ट कर देना, क्योंकि डिवाइन उनको कहीं ना कहीं से साइन देते रहते हैं as a dream, as a किसी पर्सन, मतलब उनकी लाइफ में भी किसी ना किसी ऐसे पर्सन को भेज देंगे जिससे उनकी हीलिंग हो सके, या वो डिवाइन पर ट्रस्ट कर सकें, या डिवाइन के पाथ पर आगे बढ़ सकें। तो ऐसा डिवाइन मैस्कुलाइन के साथ भी होता है, ठीक है। तो इस टाइम आपकी जो पार्टनर की सोल है, उनका हायर सेल्फ है जो साइन दे रहा है कि कहीं ना कहीं वो भी अवेकन की पीक पर हैं, मतलब अवेकनिंग उनकी पीक पर है और वो भी उस पाथ पर आ चुके हैं जिस पाथ पर आप हैं, ठीक है। तो इस सॉन्ग को आप सुनेंगे और ज़्यादा आपको क्लैरिटी मिल जाएगी और ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप लोग सुनिएगा इस सॉन्ग को, बिल्कुल आपको ट्रस्ट हो जाएगा कि ये उनकी सोल का ही आ, कोई मैसेज है आपके लिए जो वो इस सॉन्ग के थ्रू बता रही है, ठीक है। तो ये छोटी सी चैनलिंग है आपके पार्टनर की तरफ से, आप लोग सुनिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा ये सोल से रिलेटेड रिलेटेड सॉन्ग है, ठीक है। क्योंकि मैंने पूरा सॉन्ग सुना तो मुझे रूहू वर्ड, आत्मा, उस पर जाकर मेरा जो माइंड था एकदम से बिल्कुल आ, एकदम स्ट्रक हो गया। ये एकदम से ऐसा लगा कि डिवाइन मैसेज दे रहे हैं कुछ ना कुछ ज़रूर इस सॉन्ग के थ्रू, और मैंने सब कुछ छोड़ के उस सॉन्ग को ही पूरा सुना। मैं समझ गई ये चैनलिंग है, आपके हायर सेल्फ से ये मैसेज मिल रहा है आपके लिए, या जो उनकी ट्रू फीलिंग है इस टाइम आपके लिए, वो इस सॉन्ग के थ्रू आप तक पहुंच रही है, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर सुनिएगा और नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूँगी। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।